सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज मैं आप सभी को बहुत सारे लोगों का एक साथ identity card बनाना सिखाऊंगा। जैसा कि यहां पर आप देखेंगे अलग अलग नाम अलग अलग फोटो के साथ हमने बहुत सारे लोगों का identity card एक क्लिक में बनाया है। यहां पर एक बनाया है, बाकी सब खुद बेखुद यहां पर बन गए हैं। तो इसको बनाने के लिए सिंपल से हम क्या करते हैं, यहां से इसको कट करते हैं और इसको कट करने के बाद में आपको ले चलेंगे हम अपने एक्सेल पर, और एक्सेल पर हम यहां पर ओपन करते हैं इसको, ये कुछ यहां से। तो गाइस यहां पर एक्सेल का सीट ओपन हो चुका है। अब हम यहां पर एक डाटा लेते हैं। डाटा में क्या है इस चीज को समझिए। जैसे आपको बहुत सारे लोगों का, जैसे अगर आप स्कूल चलाते हैं या कोचिंग चलाते हैं तो आपके स्टूडेंट का नाम, उनके पिता का नाम, ये उनका मेल है फीमेल है, किस सिटी से है, उनका मोबाइल नंबर, ये सारी चीज आपको लिखकर रखना होगा अपने एक्सेल के सीट में, तभी तो आप उनका यहां पर identity card बना पाएंगे। तो आपको identity card बनाने से पहले आपको इनका पूरा नाम, जैसे जैसे मान लीजिए हमारा एक कंपनी है, हमने यहां पर सीरियल नंबर डाल दिया, एम्प्लॉय आईडी डाल दिया, नेम डाल दिया, फादर नेम डाल दिया, और उसके बाद डिसीजनसी यहां पर डाल दिया, मतलब कि ये क्या कार्य करते हैं, यहां पर जेंडर डाल दिया, सिटी डाल दिया, मोबाइल नंबर डाल दिया। अब इतनी चीज आपको मेंटेन कर लेना है जितने भी लोगों का identity card बनाना है उनका। उसके बाद में आपको यहां पर फोटो का ऑप्शन लिखना है, तो फोटो के ऑप्शन में एक लिंक लगाना होगा, फोटो का लिंक लगाना होगा हर एक व्यक्ति का, तभी आप जब identity card बनाएंगे तब उनका फोटो आएगा, नहीं तो आप वहां पर फोटो ला नहीं पाएंगे। तो कैसे लगाया जाएगा इसको जानना सबसे बेटर बात होगा आपके लिए। तो यहां पर आप फोटो में आप पहले वाले पर क्लिक करेंगे, यहां पर ये मोहन जो है इनका फोटो लगाना है। तो इनका फोटो लगाने के लिए अब मैं आपको एक चीज बताता हूं कि मोहन का फोटो आपके कंप्यूटर में होना आवश्यक है। और साथ साथ मोहन का जैसे ये फोटो है, मान लीजिए ये मोहन का फोटो है, तो इसके नीचे यहां पर देखो इनका हमने रीनेम कर कर मोहन लिख दिया है। तो अब रीनेम कैसे किया जाएगा उसको समझिए। जैसे ये फोटो है, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और यहां पर आप देखिए रीनेम का ऑप्शन दिख जाएगा। अब यहां से आप कुछ भी यहां पर लिख सकते हैं इनका नाम, तो जो भी व्यक्ति होंगे उनका फोटो आप लीजिएगा और रीनेम कर कर जो भी लिखा होगा रीनेम कर कर उनका नाम लिख दीजिएगा। तो यहां पर हम नाम क्या लिख देते हैं, मोहन लिख देते हैं, मोहन, ये हमने मोहन लिख दिया। मोहन लिखने के बाद में आपको सीधा एंटर बटन प्रेस कर देना। तो इस तरीके से यहां पर जितने भी एम्प्लॉय हैं उनका नाम, हम नाम सहित इनका फोटो हमने कर दिया है। इतनी चीज आपको पहले करना होगा, तो ये करना आपने सीख लिया। अब हम एक्सेल के सीट पर आते हैं। एक्सेल के सीट पर हम आ गए। अब देखो हमें मोहन के आगे फोटो का लिंक लगाना है, तो इस, इस वाले पर हम सेल पर आपका सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में आपको कंट्रोल के साथ के प्रेस करना होगा। के प्रेस करने के बाद में आपका यहां पर कंप्यूटर ओपन हो जाएगा। अब यहां से जहां पर उन रोहन का जो मोहन का फोटो है रखे हैं उसको ढूंढिए। तो हम डेस्कटॉप पर रख रखे हैं, डेस्कटॉप में कहां पर है देखते हैं कौन है, मोहन है, तो मोहन को देखते हैं कहां पर है।
ये कुछ यहाँ पर, ये देखो मोहन आ गया। जैसे अगर उनका नाम से सेव रखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। तो ये देखो मोहन आए, मोहन को हमने क्लिक किया और ओके कर दिया। देखो यहाँ पर लिंक लगकर आ गया। उसके बाद सेकंड वाले में ऐसे हम कर लेंगे करण का, तो यहाँ पर भी हम फिर आएंगे कंट्रोल के साथ के प्रेस करेंगे, फिर हम यहाँ पर अपने डेस्कटॉप पर जाएंगे और देखेंगे कि करण कहाँ पर है। तो करण को हम ढूंढते हैं, यहाँ पर ये करण मिल गए, इसको ओके कर देता हूं। तो इस तरीके से सारे लोगों का आप लिंक लगाइए। तो यहां पर हम जल्दी से लगा लेते हैं सारे लोगों का लिंक। गाइस यहां पर हमने जल्दी से पूरा लिंक लगा दिया फोटो का। अब इसमें एक काम करना होगा, इसको पूरे को सेलेक्ट कीजिए और यहां पर एक एक स्लैश लगा हुआ है, इसको हमें डबल स्लैश करना है। तो पूरे को सेलेक्ट कर लीजिए, फिर यहां पर फाइंड एंड सेलेक्ट पर क्लिक कीजिए, रिप्लेस पर क्लिक कीजिए और ऊपर वाले में केवल एक यहां पर लगा देना है कॉलन को, कुछ इस तरीके से स्लैश को, और यहां पर सेकंड वाले में दो कर देना है, ये कुछ इस तरीके से। दो करने के बाद में आपको यहां पर रिप्लेस पर क्लिक करना है और ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर देखिए दो दो लग चुका है। इतनी बात हो जाने के बाद में अब हम इसको सिंपल से सेव कर देंगे और एक्सेल पर हमारा जो कंप्लीट जो कार्य हो, है वो कंप्लीट हो गया है। अब हम चलते हैं ms word पर और अब अपना जो identity card है उसको हम बनाना सीखते हैं। तो इसके लिए हम मेलिंग्स पर आएंगे और लेबल्स पर यहां पर क्लिक कर देंगे। लेबल्स पर क्लिक करने के बाद में हमें यहां पर न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद में हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको तो यहां तक हम बढ़ा देते हैं और इस तरफ के भाग को हम थोड़ा सा यहां तक बढ़ा देते हैं। ये हमने बढ़ा दिया। इतनी बात हो जाने के बाद में इसके, इसको सेलेक्ट करना आप पहले जानिए। यहां पर आप लाएंगे कॉर्नर पर तो ये चार खाने का आपका ये बन जाएगा कर्जर। तो इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। तो सेलेक्ट करना आपने जान लिया, सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहां से हम थोड़ा सा इसको मिनिमाइज करते हैं जिससे पूरा पेज हमें दिख सके। तो ये कुछ यहां पर ये इस तरीके से हमारा पेज दिख रहा है अभी। अब हमें लेआउट पर आना है और इसके हाइट को बढ़ाना शुरू करना है। और कब तक बढ़ाना है, जब तक कि हमारा एक पेज में छह यहां पर identity card बनने का स्पेस ना हो जाए तब तक। तो हम इसके हाइट को लेआउट पर आकर बढ़ाते हैं। बढ़ाना शुरू हमने किया, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। ये कुछ यहां पर आप देखिए कि एक पेज में एक दो तीन चार पांच छह, छह आ गया, यानी एक पेज में छह identity card हमारा बनेगा। इसके बाद में अब हम यहां से थोड़ा सा इसको बढ़ा लेते हैं और फिर हम यहां पर इसको समझते हैं। तो यहां पर हम आ चुके हैं। अब इतनी बात हो जाने के बाद में सिंपल से अब हम यहां पर इंसर्ट पर आएंगे और इंसर्ट पर आने के बाद में यहां पर हमको क्या करना है, शेप वाले पर आना है और शेप को यहां से हमें फिल करना होगा। तो शेप वाले पर हम क्लिक कर देंगे। शेप वाले पर क्लिक करने के बाद में हम क्या करते हैं, यहां पर शेप को कुछ इस तरीके से ऐसे कर कर यहां पर हम शेप को बना देंगे। उसके बाद में यहाँ से हम इस शेप फिल पर आएंगे और यहाँ से कोई कलर ले लेंगे, चाहे जो कलर ले लीजिए आप। जैसे यहाँ पर हम डार्क वाला कलर ले लें तो ये हमने ले लिया। उसके बाद में आप अपने माउस के राइट बटन को प्रेस करेंगे और यहाँ पर ऐड टेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में आपको लिखना है अपने स्कूल का या कंपनी का नाम। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं अपने स्कूल का नाम। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, लिखते हैं जीडी पब्लिक स्कूल, यहाँ पर स्कूल ये हमने लिख दिया। और लिखने के बाद में इसको हमें क्या करना है, कंट्रोल ए से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में आपको आना है होम टैब पर और इसको बोल्ट कर देना है और इस कैलिब्री बॉडी यानी इस वाले पर आपको आने हैं और इस यहाँ से हम इसको इस पर क्लिक कर देते हैं जिससे थोड़ा स्टाइलिश लगने लगे। यहाँ पर आप कलर पर आएंगे, कलर पर हम इसको येलो कर देते हैं। ये आपका हो गया। इसको यहाँ से आप इस पर कर देंगे और ये कुछ इस तरीके से आपका हो जाएगा। इतनी बात कंप्लीट हो गई। उसके बाद में सेकंड बात में आपको क्या करना है, आपको सिंपल से इंसर्ट पर आना है और यहाँ पर आपको टेक्स्ट बॉक्स पर आना है और यहाँ से ड्रा टेक्स्ट बॉक्स पर आना है और यहाँ से हम एक टेक्स्ट बॉक्स को यहाँ पर ड्रा करेंगे। ये कुछ यहाँ से ये हमने एक टेक्स्ट बॉक्स को ड्रा कर दिया। होम पर आएंगे और इसके साइज को थोड़ा छोटा करेंगे यहाँ पर इस तरीके से छोटा कर लिया। इसको थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं क्योंकि यहाँ पर हमें एड्रेस लिखना है, तो इसको यहाँ से हम बढ़ाते हैं ये कुछ यहाँ तक। बढ़ाने के बाद में अब यहाँ पर हम लिखेंगे, जैसे हम लिखते हैं यहाँ पर गोंडा रोड उत्तर प्रदेश, और यहाँ पर आप पिन कोड भी डाल सकते हैं, जो भी आपका पिन कोड होगा वो आप डाल दीजिएगा। डालने के बाद में आप देखिए इसका जो भाग है ये अलग चला गया है, तो इसको थोड़ा और यहाँ तक खींच देते हैं। खींचने के बाद में अब हम क्या करेंगे कि इसको यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है, कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया और इसको हम बोल्ट कर देते हैं और इसके साइज को थोड़ा सा और छोटा कर देते हैं। छोटा क्या उतने पर रहने देते हैं या थोड़ा सा छोटा भी कर लीजिए। करने के बाद में आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा ऊपर लेकर आना है, ये कुछ यहाँ पर। इतनी बात हो जाने के बाद में अब आपको क्या करना है, इस फॉर्मेट वाले ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर ये जो शेप फिल है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर नो फिल कर देना है। उसके बाद में सेकंड वाले पर आना है, यहाँ पर शेप आउटलाइन पर क्लिक करना है और नो आउटलाइन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में होम पर आकर हम क्या करते हैं कि इसको यहाँ से हम इसका कलर जो है, यहाँ पर कलर जो है इसको हम व्हाइट कर देंगे, ये व्हाइट कर दिया। अब देखो यहाँ पर जो हमारा एड्रेस है ये लिखकर आ गया है। अब इस एड्रेस को हम थोड़ा बढ़ाना चाहें तो इसके साइज को थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं और इसको यहाँ पर हम इस वाले पर क्लिक कर देंगे। ये क्लिक हो गया। क्लिक होने के बाद में इसको थोड़ा सा हमें इधर लाना है तो इसको थोड़ा सा इस तरफ ले आएंगे, ये कुछ इस तरीके से।
ये यहाँ से ऐसे इसको हमें बीच में एडजस्ट कर लेना। तो ये हमने बीच में एडजस्ट कर लिया, ये इतनी बात हो गई। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर कर्जर लेकर आना है। कर्जर लाने के बाद में आपको क्या करना है कि इसको थोड़ा सा मैं यहाँ पर इंसर्ट टैब में आइए, यहाँ से एक टेबल आपको इंसर्ट करना है, ये इस तरीके से। इसके बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है और इसके साइज को थोड़ा सा नीचे कर देना है। ये हमने कर दिया और इसको फोटो के फोटो के साइज के रूप में कर लेना है। तो इसको हम फोटो के साइज के रूप में करेंगे, ये कुछ यहाँ से और इसको भी कुछ यहाँ से। ये हमने फोटो के साइज के रूप में इसको कर लिया, इतनी बात हो गई। अब हम कर्जर को यहाँ पर लेकर आएंगे और उसके बाद में होम टैब पर जाएंगे और इसके साइज को थोड़ा सा छोटा करेंगे, यहाँ पर नौ पर कर देंगे। और नौ पर करने के बाद में अब हम यहाँ पर लिखेंगे अपना सीरियल नंबर। क्या लिखेंगे? सीरियल, और उसके बाद में यहाँ पर नंबर, सीरियल नंबर लिखेंगे। सीरियल नंबर लिखने के बाद में इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद में अब यहाँ पर हम लिखेंगे नेम, तो यहाँ पर हम लिखते हैं नेम। फिर उसके बाद में यहाँ पर नेम लिखने के बाद में फिर इंटर कर देंगे। फिर यहाँ पर हम लिखेंगे फादर नेम, तो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, फादर, ये कुछ फादर, ये यहाँ पर हो जाएगा नेम, फादर नेम लिख दिया। फादर नेम लिखने के बाद में फिर इंटर करेंगे। यहाँ पर फिर हम लिखेंगे कुछ इस तरीके से एम्प्लॉय आईडी, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कुछ इस तरीके से एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय आईडी लिखा और एम्प्लॉय आईडी लिखने के बाद में फिर इंटर कर देंगे। एम्प्लॉय आईडी लिखने के बाद में यहाँ पर हम लिख देते हैं डिलीजेंसी, तो यहाँ पर हम लिख देंगे ये कुछ इस तरीके से, और यहाँ से आपको इस तरीके से कर देना है। ये हमने पूरा लिख दिया। इतनी बात हो जाने के बाद में हम थोड़ा और इंटर कर देते हैं और यहाँ पर हम मोबाइल नंबर भी यहाँ पर लिख देते हैं। मोबाइल नंबर हमने लिख दिया, ये कुछ इस तरीके से। तो ये पूरा फॉर्मेट हमारा बन गया है। अब इसको थोड़ा सा सिलेक्ट करते हैं और इसके साइज को थोड़ा सा और छोटा करते हैं। ये हमने छोटा कर लिया, इसको बोल्ट कर देते हैं, ये बोल्ट हो गया। अब इसको अगर आप चाहें तो इसको कलर भी दे सकते हैं। जैसे अगर मैं कलर देना चाहूँ तो इसको मैं थोड़ा रेड कर देता हूँ, ये रेड हो गया। इतनी बात हो जाने के बाद में अब आपको क्या करना है, आपको सिंपल से अब यहाँ पर मेलिंग्स टैब में आना है और स्टार्ट mail merge पर आपको क्लिक करना है और लेबल्स पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद में ओके कर देना है। ओके करने के बाद एक बार फिर ओके कीजिए। अब इस तरीके से हो गया तो आपको डरना नहीं है, आपको सिंपल से कंट्रोल जेड बटन प्रेस करना है। ये आपका हो गया। अब यहाँ पर एक अपडेट टिल लेबल जो है ये यहाँ पर आपका हाइड था, अनहाइड हो गया। इस पर आप क्लिक करेंगे, ये कुछ इस तरीके से क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरीके से पूरा लेबल जो है वो इतना सारा यहाँ पर तैयार हो गया। अब लेबल तैयार हो गया है, फॉर्मेट पूरा तैयार हो गया है। अब हम कार्य करते हैं अपना यहाँ पर अगला identity card को अच्छे तरीके से बनाने का। तो इसको थोड़ा सा यहाँ पर और एडजस्ट कर कर अपडेट टेबल पर कर देते हैं। ये कुछ इस तरीके से हो गया। अब इतनी चीज हो जाने के बाद में अब आप आइए सिलेक्ट रेसिपेंट टूल पर, इस पर क्लिक कीजिए। यहां पर आप यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहां पर आपको वो वाला भाग ले, वो वाला एक्सेल वाला सीट लेना है जो अभी आपने सेव किया था, पूरा नंबर वंबर नाम वाम लिखकर फोटो का लिंक लगाया था। तो ये वाला हमारा भाग है, जीडी एम्प्लॉय के नाम से हमने सेव किया था, तो इसको हमने किया और ओपन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। इतनी बात हो गई। कर्जर को सीरियल नंबर के आगे लाएंगे और यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सीरियल नंबर पर क्लिक कर देंगे। ये आपका हो गया। फिर कर्जर को यहाँ पर नेम पर लाएंगे, फिर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर क्लिक करने के बाद नेम वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में फादर नेम के आगे कर्जर लाएंगे, फिर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाएंगे और फादर नेम वाले को सिलेक्ट कर कर इंसर्ट कर देंगे। उसके बाद में कैंसिल करेंगे, फिर यहाँ पर एम्प्लॉय आईडी पर आएंगे, फिर इस पर आएंगे और यहाँ पर एम्प्लॉय आईडी जहां पर होगा उसको सिलेक्ट करेंगे। तो ये सिलेक्ट किया और इंसर्ट कर दिया। फिर कर्जर को यहाँ पर लेकर आएंगे, पहले इसको कैंसिल करते हैं, फिर यहाँ पर कर्जर को यहाँ पर लेकर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद फिर यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाएंगे और यहाँ पर क्या था हमारा डिसीजियंसी, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे और इंसर्ट कर देंगे। उसके बाद में मोबाइल नंबर लिखना है, तो अब इसको फिर क्लोज करेंगे, मोबाइल नंबर के सामने लाएंगे कर्जर को, फिर इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाएंगे और मोबाइल नंबर पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से हो गया आपका। इतनी बात तो हो जाने के बाद में अब यहां पर ऊपर जो है यहां पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब यहां पर आपको प्रेस करना है अपने कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ F9 button को। F9 button को प्रेस करने के बाद में आपको यहां पर लिखना होगा एक कोड I N, यानी इंक्लूड लिखना होगा, तो I N C L U D E include लिखा आपने। उसके बाद में लिखेंगे पिक्चर, आपको गैप नहीं देना है, P I C T U R E picture आपने लिखा। अब गैप दीजिए, यहां पर आपने गैप दिया। अब यहां पर आपको कॉलन लगाना है, डबल इन्वर्टेड कामा, तो शिफ्ट के साथ आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये लग जाएगा।
इतनी बात हो जाने के बाद में अब आपको यहाँ पर फिर से आना है, ये जो आपका इंसर्ट मर्ज फील्ड है इस पर क्लिक करना है और फोटो वाला जो ऑप्शन है इसको यहाँ से सेलेक्ट कर कर इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करने के बाद में ये कुछ इसको क्लोज कर देना है और क्लोज करने के बाद अपडेट टेबल पर क्लिक करना है। अपडेट टेबल पर क्लिक करने के बाद में सारे में ये सारी चीजें ये अपडेट हो गई। अपडेट हो जाने के बाद में अब आपको मर्ज एंड यहाँ पर फिनिश एंड मर्ज पर क्लिक करना है, एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है और ऑल पर सेलेक्ट कर कर ओके कर देना है। ओके करते ही आप देखिए यहाँ पर नेम मोहन का आ गया, करण का आ गया, अरुण का आ गया, आदिल का आ गया, ऐसे सबका नाम यहाँ पर अभी आया है। अभी केवल फोटो नहीं आया है। फोटो को लाने के लिए आपको यहाँ पर लेकर आना है और इसको पूरे को सिलेक्ट करना होगा। ये कुछ यहाँ पर पूरे को सिलेक्ट करना है, ये सिलेक्ट हो गया। अब सिंपल से आपको F9 button को प्रेस कर देना है, ये कुछ इस तरीके से F9 button को हमने प्रेस कर दिया और अब देखिए यहाँ पर आपका मोहन का फोटो आ गया, यहाँ पर करण का फोटो आ गया, इसके नीचे आते हैं अरुण का फोटो आ गया, आदिल का फोटो आ गया और रोहन का फोटो आ गया, फातिमा का फोटो आ गया, उसके बाद में नेहा का फोटो आ गया, अनुज का फोटो आ गया। जितने भी लोग थे, अब यहाँ पर जितने लोग नहीं थे उनके आगे यहाँ पर अब खाली बच, यहाँ इतने तेरह लोग का हमने डाटा लिखा था, तेरह लोगों का बन गया, बाकी अब यहाँ पर पूरा सेप बना हुआ है, यहाँ पर तेरह लोगों का बाकी डाटा आपका बन गया। तो तेरह लोगों का हमने बनाया था, तेरह लोगों का अलग अलग नाम, अलग अलग फोटो सहित identity card जो है वो यहाँ पर बन गया। तो इस तरीके से आप identity card को बना सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।